नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। साथियों, मेरे मुर्गी फार्म में चूहे बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहे हैं और चूहों के कारण मुझे मुर्गियों को सेल भी करना पड़ा, क्योंकि साथियों चूहे अगर फार्म में रहते हैं तो मुर्गियों में बहुत सारे बीमार आते हैं और मेरे फार्म के मुर्गियों में भी बहुत सारे बीमार आ गए थे, जिसके कारण मुझे बहुत सारे मुर्गियों को सेल करना पड़ा। और इन चूहों को मारने के लिए अभी मैं एक medicine का इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये medicine 100% काम करता है, क्योंकि इस medicine को मैंने पहले भी इस्तेमाल किया था और इस्तेमाल करने के बाद बहुत सारे चूहे मर गए थे। और इस medicine का नाम क्या है, इसे किस तरीके से चूहों को देना चाहिए और इसे देने के बाद चूहे सच में मरते हैं या नहीं, उसके बारे में अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए, ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। आप लोग देख सकते हैं ये एक जहर का पैकेट है और इसे अभी मैं चूहों को देने वाला हूँ। इसका नाम है कमांडो और इसके एक पैकेट मैंने तीस रुपये में ख़रीदा है। ये हंड्रेड परसेंट काम करता है। इसे अगर हम चूहों को देते हैं तो चूहे मर जाते हैं। इसे किस तरीके से देना है वो अभी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ मैंने ब्रॉयलर फीड लिया है। ब्रॉयलर फीड के साथ ये जहर मैं मिक्स करने वाला हूँ और उसके बाद ये चूहों को देने वाला हूँ। देखिए आप लोग ब्रॉयलर फीड की जगह राइस भी ले सकते हैं, पर ब्रॉयलर फीड में अगर हम ये जहर मिला के चूहों को देते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि ब्रॉयलर फीड चूहों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, जिसके कारण वो बहुत जल्दी खाते हैं। और आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ ब्रॉयलर फीड लिया है। जहर जो है ये काला रंग का होता है, आप लोग देख सकते हैं, और इसे बिल्कुल हाथ नहीं लगाना है। अगर आप लोग इसे हाथ लगाते हैं तो हाथ साबुन से अच्छे से धो लेना, नहीं तो ये आप लोगों के लिए भी खतरा हो सकता है। आप लोग देख सकते हैं मैंने ब्रॉयलर फीड में ये जहर मिला दिया है। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स करने वाला हूँ। इस जहर को ब्रॉयलर फीड के साथ बराबर अच्छे से मिक्स करना है। आप लोग देख सकते हैं ये अभी बिल्कुल तैयार हो गया है और ये अभी मैं चूहों को देने वाला हूँ। देखिए मेरे मुर्गी फार्म में चूहे ने चार जगह में बिल बनाया है, तो उसके लिए मैं इस फीड को चार भाग करने वाला हूँ और उसे अलग-अलग जगह में रखने वाला हूँ। मैंने इसके चार भाग बना दिए हैं और अब मैं इसे चूहों के बिल में रखने वाला हूं। तो चलिए फार्म के अंदर जाते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ चूहे ने बिल बनाया है, तो इसके एक भाग मैं इस बिल के अंदर रख देता हूँ और जब हम इसे इसके अंदर रख देंगे उसके बाद हमें मिट्टी से ये ढक देना है।
आप लोग देख सकते हैं यहाँ भी चूहे ने बिल बनाया है, तो इसके अंदर भी मैं इसका एक भाग रखने वाला हूँ। मैंने यहाँ भी रख दिया है। यहाँ भी चूहे ने बिल बनाया है, तो यहाँ भी मैं इसका एक भाग रख देता हूँ। यहाँ भी चूहे ने बिल बनाया है, तो यहाँ भी मैं इसका एक भाग रख देता हूँ। मतलब जहाँ जहाँ चूहा बिल बनाता है उस बिल के अंदर ये जहर रख देना है और उसके ऊपर से इस तरीके से मिट्टी से ढक देना है। मैंने सभी जगह में ये जहर रख दिया है, तो देखते हैं इसका रिजल्ट क्या आता है। जब ये जहर चूहे खाते हैं तब कुछ चूहे बिल के अंदर मर जाते हैं और कुछ चूहे बाहर निकलकर मरते हैं। तब उस समय आप लोगों को एक बात ध्यान देना है, जब आप लोग जहर का इस्तेमाल करेंगे चूहे मारने के लिए, जब आप लोग जहर का इस्तेमाल करेंगे तब उस समय आप लोगों के फार्म में मुर्गी नहीं होना चाहिए। और अगर आप लोगों के फार्म में मुर्गियां होते हैं तो उन मुर्गियों को अलग से बंदी बनाकर रखना है, क्योंकि अगर ये जहर मुर्गियां खाते हैं या जहर खाए हुए चूहों को मुर्गियां खाते हैं तब मुर्गियां भी मर जाते हैं। इसलिए आप लोगों को इस बात पे अच्छे से ध्यान देना है, जब आप लोग जहर का इस्तेमाल करेंगे चूहे मारने के लिए, जब आप लोग जहर का इस्तेमाल करेंगे तब उस समय आप लोगों के फार्म में मुर्गियां नहीं होना चाहिए, या अगर मुर्गियां होते हैं तो उन्हें अलग से बंदी बनाकर रखना चाहिए। साथियों, ये दूसरा नंबर दिन है और आप लोग देख सकते हैं यहाँ एक चूहा मरा हुआ है और इसने शायद जहर खा लिया है और ये बाहर निकलकर इस तरीके से मरा हुआ है। साथियों, ये दूसरे नंबर दिन के शाम का समय है और शाम के समय में मुझे और एक चूहा दिखाई दिया है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ भी एक चूहा मरा हुआ है। हमारे यहाँ अभी बहुत ज़ोर से बारिश हो रहा था और ये चूहा बारिश में भीग गया है। अभी तक मुझे मरा हुआ दो चूहा मिला है। साथियों, ये तीसरा नंबर दिन है और तीसरे नंबर दिन में मुझे मरा हुआ और एक चूहा दिखाई दिया है। आप लोग देख सकते हैं। साथियों, इस चूहे को मैंने बहुत देर से देखा है और यहाँ से अभी बहुत ज़्यादा स्मेल आ रहा है। मैंने नाक बंद करके रखा हुआ है क्योंकि यहाँ से अभी बहुत ज़्यादा स्मेल आ रहा है। आप लोगों के घर में या फार्म में अगर चूहे दिक्कत देते हैं तो आप लोग इस जहर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आप लोगों को 100% गारंटी देता हूँ कि अगर आप लोग मैंने बताए हुए तरीके से ये जहर चूहों के बिल में रखते हैं तो 100% चूहे मरेंगे। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।